जय श्री राम प्रेमी भक्तों, केवल एक गुप्त उपाय कर लिया तो निरंतर नाम जप अपने आप होगा, करना ही नहीं पड़ेगा। बंधु, नाम जप का हमारे संतों ने बहुत ही महत्व बताया है और यह सच भी है, जिसके लिए संतों ने लिख दिया, नाम लिया तिन सब लिया, सकल वेद का भेद, बिना नाम नरके पड़ा, चाहे पढ़ता चारों वेद। अगर नाम को नहीं जाना और अपने जीवन में नहीं उतारा तो चाहे कितना ही बड़ा विद्वान हो, चाहे कितना ही भजनानंदी हो, और चाहे उसने चारों वेदों को कंठस्थ किया हुआ हो, वो समझो नरक में ही है। तो बंधुओं, नाम वह चीज़ है जिसके बारे में थोड़ा बहुत ही बताया जा सकता है, ज़्यादा बताया जा सकता ही नहीं, क्योंकि नाम के लिए यह भी कहा गया है, राम न सकहें नाम गुण गाई। स्वयं रामचंद्र भगवान वह भी नाम के गुणों का गुणगान नहीं कर सकते। नाम वह शक्ति है, वह नाम पावर है। स्वयं ब्रह्म नाम ही है। संतों ने यह भी लिख दिया, अगर नाम के धारे आकाश पाताल, जो नाम है उसने ही आकाश और पाताल को धारण किया हुआ है। तो बंधुओं, नाम के बारे में कितना कहा जाए, जितना कहा जाए उतना ही थोड़ा, तो आप थोड़े में ही ज़्यादा समझ लें। अब प्रश्न ये आता है, कौन सा गुप्त उपाय है जिससे हमारा नाम जप निरंतर अपने आप होता रहे? बंधु, वह नाम हमारे अंदर ही है और वो हमारी श्वासों में घुला हुआ है। और बात रही निरंतर की, आप स्वयं स्वयं ही अंदाज़ा लगा सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, देख सकते हैं कि हमारे शरीर के अंदर निरंतर क्या चीज़ है। हमारे अंदर निरंतर केवल और केवल श्वास है जो लगातार 24 घंटे चलती है। सो जाते हैं तब भी चलती है। तो अगर हम इस गुप्त उपाय से, इस गुप्त मंत्र के द्वारा जुड़ जाते हैं तो हमारा जो जाप है वह निरंतर अपने आप होने लगेगा, करना नहीं पड़ेगा। तो बंधुओं, श्वास से जुड़ना सीख लो आप। मन को श्वास से जोड़ने का जो उपाय है यही सर्वोत्तम है। आप हर समय श्वास आ रही है, जा रही है, श्वास को अपने मन से देखते रहें। अगर आप श्वास को मन से देखेंगे तो समझ लें आपका निरंतर जाप हो रहा है। और जो मंत्र है वह भी सांस से जोड़ने के लिए ही होता है। पहले श्वास जुड़ेगी नहीं। अगर आप नए हैं तो आप जो भी नाम जपते हैं, जिस पर आपका विश्वास है, उसी को श्वास से जोड़े मन के द्वारा। और एक समय ऐसा आएगा कि वह जो मंत्र है, जो ऐसे नाम है, चाहे सोहंग नाम है, चाहे Ramnam है, या कृष्ण नाम है, राधा नाम है, वह आपके मन से छुट जाएगा और केवल और केवल आपका मन श्वास को ही देखेगा। तो जब वो स्थिति आ जाती है तो आप ये समझ लें आपको भजन करना नहीं पड़ता, भजन आपका अपने आप होता है, जाप आपका अपने आप होता है, सुमिरन आपका अपने आप होगा। पहले पहले करना पड़ता है और फिर अपने आप होता है। तो बंधुओं, आप अपने जीवन में इसे उतार लें। और ये गुप्त है क्योंकि श्वास किसी को नज़र आती नहीं, ये केवल अनुभव में आती है। जैसे हवा को देख नहीं सकते, अनुभव करते हैं, ऐसे ही श्वास को हम अनुभव करते हैं, देख नहीं सकते। इसी को हमारे संतों ने गुप्त कहा है। तो बंधुओं, इसको अपने जीवन में अवश्य अवश्य और अवश्य, देखिए हमने तीन बार बोला, जरूर उतारें। और अगर आपने उतार लिया तो आपका जीवन सफल है। जो आपको मनुष्य जन्म मिला है ये इसी से सफल होगा। अन्यथा अगर आपने इस चीज़ को अपने जीवन में नहीं उतारा तो आपको भटना, भकट, भटकना ही होगा, आपको दुख मिलेगा ही मिलेगा, आपको अशांति मिलेगी मिलेगी, और इससे आपको शांति भी मिलेगी, आपको सुख भी मिलेगा और आनंद भी मिलेगा। आशा करते हैं कि आप समझ गए होंगे। करते हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं करते हैं तो आप अपने को जीवन में अवश्य उतारेंगे। जय श्री राम।